राजस्तान से इस वक्त की सबसे बड़ी ब्रेकिंग नुश निकल कर सामने आ रही है कि राजस्तान में इस बार सरकार रिपीट करने के लिए कौंग्रेस सालाकमान गेलोत के एक दरजन मंतरियों का टीकट काट सकता है वीडियो में आगे बढ़ेने से पेले वीडियो को लाइक चेनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा वीडियो की नोटिपीकेसन सबसे पेले पाने के लिए चर्चा है कि परदेश पुरवारी सुपजिंद सिंग रंदावा ने एसे मंत्रियों को इसारा भी कर दिया है इन मंत्रियों के कामकाच को लेकर सरकार और संगठन इस्तर पर सर्वे किये गए हैं इनके खिलाप अपने अपने चेतर में जबर्दस सत्ता विरोधी लेहर है पार्टी के एक हलके में चर्चा ये है कि कॉंग्रेस इस पार परदेश में सरकार रिपीट कर मितक को तोड़ना चाती है इसके लिए कुछ भी करने के लिए तैयार है चर्चा ये भी है कि कॉंग्रेस साला कमार करना तक पेटन की तरे चुनाव लड़ेगा जिसमें सिर्फ जिताओ और टिकाओ उमीद्वार को ही टिकर दिया जाएगा बता दे गेलोत के पिछले दो कारिकाल में सतर फिस्दी मंत्रियों को हार का सामना करना पड़ा था राजनेतिक जानकारों का केना है कि इस पार पुर्वी राजस्तान में विजेपी कड़ी टक्कर में है पिछली बार दोसा अलवर बरतपुर, करोली, धौलपुर और स्वाई मादुपुर जिले में कॉंग्रेस को बंपर सीट मिली थी लेकिन इस पार हालात बदले हुए दिखाई दे रहे हैं इन जिलों में दो को छोड़कर गेलोत के सबी मंत्रियों को सर्वे रिपोर्ट खराब बताई जा रही है दोसा जिले में कड़े संगर्ष में गेलोत के दो मंत्री फसे हुए हैं जबकि अलवर्ट जिले में दोनों मंत्रियों को सत्ता विरोधी लेहर का सामना करना पड़ रहा है कम बोक्स एक मंत्री को छोड़कर बरतपुर जिले दो मंत्रियों से भी जन्ता नाराज है लेकनिये है कि राजस्तान में 2003 में विजान सभा चुनाव होने हैं CM 800 गेलोत अपनी सामाजिक सुरक्सा से जुड़ी योजनाओ के सारे सत्ता वापसी का दाव कर रहे हैं CM गेलोत इंडिनों देवदर्शन पर है विबिन सामाजिक संगटनों की मांगों को दड़ले से पूरी भी कर रहे हैं CM गेलोत ने मिशन 2030 का दाव चल कर BJP के मुश्किल में डाल दिया है इंडिनों की CM का फोकस जमीनी इसतर पर ज्यादा है काम भी दिखाई दे रहा है सियासी जानकारों का केना है की गेलोत सरकार वापसी कर सकती है हालाँ कि BJP परदेश बर में परिवरतन यात्रा के माजम से गेलोत सरकार को निसाने पर ले रही है चारों दिसाओं से परिवतन यात्रा निकाली जा रही है दोस्तों वीडियो को शेर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद